नमस्कार फ्रेंड मैं हूँ चंदन पटेल और देखे आप देख पा रहे होंगे एफल इंडिया एफल इंडिया में आल लगबग तीन दिन से रिवल्सर देखने को मिल ला है पले से केंडल आपको थोड़ा सा यहां पर डाउन देखने को मिल ला है लेकिन आप अगर दिहान से देखेंगे तो आपको यहां पर हर एक केंडल आपको एक अपर ट्रेंड दिखाई देगा आप यहां पर देखिए यह केंडल है यह केंडल देखें इस केंडल से उपर यह केंडल बंद हुई है कि और फिर इस कैनल से उपर ये कैंडल बंद हुई है तो आपको देखने को मिल आए कि अपर ट्रेन्ड में लेकिन ये कैंडल आपको ऐसा लगेगा कि यह डाउन ट्रेंड में लेकिन ऐसा नहीं है वो डाउन ट्रेंड में भले से ही बंद हुआ है लेकिन वो अपर ट्रेंड रही है कैफल इंडिया में गिरावट खत्म हुई है तो देखे हम उसके उपर बात करते हैं कि पहले स्टॉक यहाँ पर आया था आप देखे जब यहाँ पर गिरावट आई थी बहुत ज्यादा पर यह इस्टॉक अपर सरक्यृट माना था आप यहाँ तो अपर सरक्यृट माना फिर उसके बाद डार एक ऊंड मोफं यहाँ पर फिर वहां से यह stock धीरे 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 करके correction में आया और यह मैंने डेवाई चार्ट लगाया है पंडे का चार्ट है आप यहां पे देखे अगर मैं यहां पे weekly चार्ट लगा हूँ तो weekly चार्ट में आपको एकदम जबरदस पता चलेगा क्यों मैं जितनी भी वीडियो आप देखेंगे सब वीडियो में मैंने बोला है कि FL इंडिया लगबग लगबग यहां पर सपोर्ट लेगा यह जो बॉक्स टेरिंग का जो इसका जोन है वो यहां पर सपोर्ट लिया था पहले और सेम जगह पर ही सपोर्ट लेगा तो आप देखें लगबग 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 एक वही जोन है आप देख पा रहे होंगे कि जो इसकी एक बड़ी वाली कैंडल है आप देखेंगे कि लगबग वही जोन है उसी जोन पर इसने सपोर्ट लिया है और फिर से अब ये अपर ट्रेंड जाना चालू हो गया है तो अभी मेरे को लगता है कि इसमें और जादी गिरावट नहीं होगी अगर इसमें गिरावट होगी भी तो बहुत ना मातर होगी इस से जादा अब ये गिरावट नहीं होगी तो आपको यहाँ पे कम से कम 60-70% की होलडिंग खरीद लेनी चाहिए अगर आपके पास पहले से यह माल पड़ा हुआ है तो आपको यहाँ पे इस लेबल पर आपको जरूर से जरूर जो एवरेज है आपको यहाँ पे खरीद के एवरेज लाना चाहिए अगर आपने यहाँ पे खरीदा है इधर खरीदा है इधर खरीदा है तो भी कोई दिक्कत नहीं है आप यहाँ पे अगर खरीदेंगे तो आपका एवरेज लगबा लगबा इधर आ जाएगा या इदर आ जाएगा अगर आप ने यहाँ पे पांच कॉंटिटी खरी दी है तो आप यहाँ पे दस कॉंटिटी खरी देंगे तो आपका Everage यहाँ पे आ जाएगा तो हमेंसा उस हिसाब से खरी दी कि आपका Everage थुड़ा और कम आए ठीक है कि तुच ज़्याधा नहीं मैं बोलना चाहूँगा बस आपको यही में वह देख्याआश बताना चाहता हूं कि इस लीबल पर पहले इसने सपोट्ट लिया था और आ बॉक्स ट्रेडिंग के था अभी से इसे लीबल पर यह सपोर्ट ले रहा है और सपोर्ट लेने के बार यहां से बांस बाउनस बैक करेगा अगर यह ए हां से बांस बैक करता है तो फिर से अपर सिर्क्국ित का सलसिला जारी हो जाएगा तो आपको और भी इस स्टॉग में इंट्रिल लेने का मौका नहीं मिलेगा जो भी मौका है सब यहीं पे है क्यूश कि आपको पता ही है कि यह बहुत तेजी से जंप मारता है और यहां पर मैं अगर मंत्री चार्ट लगाओं तो आपको देखने को मिलेगा कि देखिए यहां पर इसकी ओपनिंग हुई थी फिर उसके बाद यहां पर गया था इस टॉक फिर डाउन आया था फिर उसके बाद यहां पर आने के बाद थोड़ा सा फिर डाउन गया फिर यहां पर देखिए यह इस टॉक आया फिर यहां पर बॉक्स ट सो तीन सो के आस पास गया था मैं अगर कि यहां पे देखूं तो आपको यहां पे देखने को मिलेगा कि छहजार दो सो पचासी रुपए 65 पैसे और वहां से यह स्टॉक में इतनी भेंकर गिरावट आई कि लगबग यह भी आपको दो हजार रुपए के डिसकाउंट पे मिलना है कितना दो हजार रुपए के डिसकाउंट पे जो कि बहुत ही एक बेस्ट लेबल है अगर आपने यहाँ पे मौका छोड़ दिया तो फिर आपको यह स्टॉक मिलने वाला नहीं है ठीक है यह चीज़ आप ध्यान रखें ओके थेंक्यू फ्रेंट